कि नमस्ते वच्चों विज्ञान के सेशन में आप लोग का सौगत है कुछ प्राकर्तिक परिगटनाओं में आज हमारा जो टॉपिक है वो है आवेशों के प्रकार तथा इनकी अनुने क्रिया अब यह जो आवेश है इसी हम आज जो हमारा सेशन इसमें देखेंगे आवेश हमारे भिन प्रकार के होते हैं वो कौन से हैं कितने प्रकार के हैं चलिए इसको समझने के लिए अपनी बुक खोलते हैं तो बच्चों अगर हम देखते हैं आवेशों के प्रकार तथा इनकी अन हम लटकाएंगी कि वो एक दूसरे को वो इस पर्श ना करें वो एक दूसरे को बिल्कुल भी टच्च नहीं करें अब क्या करते हैं? यह जो दोनो गपारे हैं इनको हम एक उनी कपड़े से रगडते हैं और फिर छोड़ देते हैं हम क्या देखते हैं? क्या सोचते हैं दोनों आपस में चिपकेंगे ये दूर हो जाएंगे हम देखते हैं कि वो दूर हो जाते हैं जब दोनों गुबारों को हमने किसी एकongeंब कपड़े से रगड़ आड़े के बाद जब उनको छोड़ा तो हम देखते हैं पोड़ा सा और दूर एक दूसरे से हो जाते हैं अब इस क्रिया कलाप को हम क्या करते हैं पेन के जो हमारी रिफिल होती है पेन की जो खाली हो जाती है उससे धौराते हैं यह जो रिफिल है इसको हम पॉलिथीन से रगड़ते हैं और इसको कांच के गलास के एक स्टेंड के मे हम इस प्रकार रख देते हैं ठीक है अब क्या करते हैं हम लोग और जो दूसरी रिफिल है उसको भी हम पॉलिफीन से रगड के जो पहले रिफिल रखी है उसके पास लेकर जाते हैं लेकिन जैसा आप से हमने पहले भी कहा था कि जो चीज हम साइट से रगड रहे हैं वही क्यों नहीं करना चाहिए यह हम आपको बाद में बताएंगे अभी एक्सपेरिमेंट है क्योंकि एक एक स्टेप करके समझ रहे हैं तो हम आपको ऐसे ही समझा रहे हैं अब हम जब देखेंगे तो जब हम वह कांच की रिफिल जो पहले से एक रब करके हमने एक उसमें रग ले लेती हैं वह चुपकती नहीं है तीसरा हम लोग यह करते हैं अब हमने एक जो यह कांच की ग्लास में जो हमने रिफिल रखी थी वह हम रब करके रखते हैं और एक जो गुबारा यहां वाला था उसको भी रब करके हम जब इसके स्पास लाते हैं तब हम देखते हैं कि जो गुबारा है ये कांट की रिफिल की तरफ थोड़ा सा एक्रेक्ट हो जाता है तो ये जो प्रेक्षण है इसमें हम ये आपके यहां लिखे हुए है कि एक आवेशिद गुबारा दूसरे आवेशिद गुबारे को प्रतिकर्शित करता है इसी प्रकार जो आवेशिद करती है लेकिन आवेशत गुबारा है वो आवेशत करता है तो इससे हमें क्या पता चलता है कि दोनों पे जो चार्ज जो आवेश आया है वो व्हाइन है कि organizations जानते हैं जो भिन चार्ज होता है वो एक आकर्षित करता है और जो सीम चार्ज होता है वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करता है जैसे मैंगनेट का हम जानते हैं तो यहां पर अब हमें यह जो हमने रख करा और यह जो एक्सप्रेमेंट्स करें इससे हमें यह पता चल गया कि आवेश जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं और हम यह भी कह सकते हैं कि सजातिये एक ही प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्शत करते हैं और जो विजातिये हैं बिन प्रकार के आवेश वो एक दूसरे को आकर्शत करते हैं अब अगर हम देखते हैं एक हमारा जो हमारे साइंटिस्स लोगों ने जो एक्सपेमेंट्स करें उसके अधार पर ये देखा गया कि जो रेशम के से रगणने पर कांच की छड़ दोरा अर्जित आवेश को धनावेश कहते हैं तो जो कांच की छड़ जो हम रेशम के इस पर रगण रहे हैं उस पर जो आवेश आता है कांच की छड़ पर वो धनावेश होता है और दूसरा जो आवेश होता है वो रिणावेश होता है ये एक माननेता है तो इसमें और ये सारे experiment से prove हुई है और detail में जाना चाहते हैं तो आपको थोड़े senior classes में इसको और detail में समझ में आएगा लेकिन अभी है आप इसको मान के चलिए और ये देखा गया कि जब आवेशित कांच की छड़ को polythene से रगड़े हुए आवेशित plastic straw के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच आकर्शन होता है तो मीज जब हम आवेशित कांच की छड़ को आवेशित plastic straw के निकट लाते हैं तो दोनों के बीच में आकर्शन होता है तो अब आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि जो प्लास्टिक के स्ट्रॉव पर कौन सा वेश होगा बिल्कुल ठीक उस पर जो आवेश होगा वो रिड़ावेश होगा क्योंकि हम यह जानते हैं कि जो कांच की छड़ है उस पर धनावेश है और वो एट्रेक्ट हो रहा है तो इसका अर्थ है कि जो प्लास्टिक स्ट्रॉव होगी उस पर क्या होगा आपका रिड़ावेश होगा क्योंकि दोनों आपस में एट्रेक्ट कर रहे हैं तो ये मैं मार्क कर दे रही हूँ, आप इसको और भी पढ़ के देखिएगा रगणने पर उत्पन जो विद्धुत आवेश इस्थेतिक होते हैं जब हमने दो चीजों को आपस में रगडा तो उस पे जो आवेश आया वो इस्थेतिक होता है वे स्वेन गती नहीं करते हैं, जब आवेश गती करते हैं तो विद्ध्धारा बन दे तो विद्ध्धारा की अगर हम इलेक्ट्रिक करेंट की बात करें तो जब आविशगती करने लगते हैं तब वो एक हम कहते हैं विद्धारा बन दे हैं और हम ये पहले भी classes में विद्धारा के विशन में अध्यान कर चुके हैं और ये भी देखा है जब हम एक circuit बनाते हैं तो उसके अंडरा current flow होता है जिससे बल्ब चमकता है तो यहां जो है खाली एक आम कहें बल्ब चमकता भी है और उसके साथ तार भी गरम हो जाता है और कुछ नहीं वरन आवेशों का प्रवाही यह होता है जिसके कारण आपका जो इलेक्रिक बल्ब है वो जल रहा है तो मीस जब दो चीजों का आपस में रगड रहें तो वो आवेश एक आरज़त कर रहे हैं लेकिन वो आवेश जब एक बहने लगता है तो वो विद्धुधारा का रूप हम उसको कहते हैं और जब विद्धुधारा भैती है तभी जो बल्ब है या हमारे इलेक्रिक चीज़े वो जलती है वो गरम होती है तो अच्चाव करन विद्धुधारा की बात करें तो इसका आर्थ है उसमें आवेश का प्रवाव हो रहा है अब यह जो आवेश का इस्थाना अंतरण कैसे हो रता है कैसे वो एक से दूसरे सरफेस पर जाते हैं इसको मैं डिटेल में नेक्स से करते हैं जबकि विजातिय भिन प्रकार के आवेश एक दूसरे को आखर्शित करते हैं रगर्णे पर उत्पन विद्धुत आवेश इस्थातिक होते हैं विस्वयम गती नहीं करते हैं जब आवेश गती करते हैं तो विद्धुधारा बढ़ते हैं अब आपको पता चल गय उसका डिटेल में समझते हैं तो आपने पहले क्लास में एक विद्धारा के बारे में पढ़ा अब आपको पता चल रहा है कि विद्धारा का अर्थ क्या है कि उसके अंदर आविशो की गती हो रही है तो बच्चो आज जो हमने पढ़ा है इसके मैंने नोट्स भी आपको और जो सीम चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं एक दूसरे को दूर करते हैं तो अगर पॉजिटिव पॉजिटिव सामने आएगा तो वो दूर होंगे नेगेटिव नेगेटिव सामने आएगा वो दूर होंगे लेकिन पॉजिटिव और नेगेटिव जो ह सामने आएंगे वो दूस्यों को एक्रेक्ट कर देगे तो धीरे धीरे हम चैप्टर में आगे चल रहे हैं नेक्स्ट हमारा जो सेशन होगा इसमें नेक्स्ट टॉपिक लेंगे मिलते हैं पर से बाई